Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हम करेंगे चैप्टर नंबर एट, आजीविका के प्रमुख क्षेत्र। तो ध्यान से पढ़ेंगे इस चैप्टर को, इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाए। मनुष्य अपने जीवन निर्वाह के लिए जो कार्य करते हैं, यह क्षेत्र विशेष के प्राकृतिक संसाधन, जलवायु व आर्थिक, सामाजिक, शैक्षिक स्तर पर निर्भर करता है। तो मनुष्य जो है अपने जीवन निर्वाह के लिए जो भी काम करता है वो किस पर डिपेंड करता है? वहाँ की प्राकृतिक संसाधन पर निर्भर करता है कि कितने सारे प्राकृतिक संसाधन उसे प्राप्त हुए, वहाँ की जलवायु कैसी है, आर्थिक, सामाजिक, शैक्षिक स्तर कैसा है, इन सभी पर निर्भर करता है मनुष्य का जीवन। राजस्थान खनिज संपदा में एक संपन्न राज्य है, साथ ही यहाँ विभिन्न प्रकार की जलवायु पाई जाती है। तो हम पढ़ चुके हैं राजस्थान के भौतिक स्वरूप में कि जलवायु जो है वो यहाँ पर विभिन्न तरीके की पाई जाती है। तो यहाँ के लोग जो हैं वह कृषि भी करते हैं, पशुपालन भी करते हैं, खनन भी करते हैं। आर्थिक विकास के साथ साथ पर्यटन, उद्योग और सेवा क्षेत्रों में भी कार्य करने वालों की संख्या बड़ी है। ठीक है, तो जिस तरीके से विभिन्नता जलवायु में पाई जाती है, खनिज संपदा राजस्थान में संपन्न राज्य है राजस्थान, तो यहाँ पर कृषि भी होती है, पशुपालन भी होता है, खनन भी होता है, पर्यटन में भी आगे है, उद्योग, सेवा, इन सभी कार्यों में आगे है राजस्थान। राजस्थान में कृषि, राजस्थान का 60% भूभाग मरुस्थल है। तो हमें पता है कि जो मरुस्थलीय भाग है वो 61% है, तो लगभग 60% भूभाग कैसा है? मरुस्थल है। तो जब मरुस्थल होगा तो अधिकांश कृषि किस पर होगी? मानसून की वर्षा पर निर्भर होगी। अतः राजस्थान की कृषि को क्या कहते हैं? मानसून का जुआ कहते हैं। यहाँ वर्ष भर में तीन प्रकार की फसलें होती हैं। वो कौन-कौन सी होती हैं? रबी की फसल, खरीफ की फसल और जायद की फसल। तो इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए, क्योंकि इसमें से पूछा जाता है कि रबी की फसल जो है वो कब बोई जाती है, कब काटी जाती है और कौन-कौन सी फसलें इसमें आएंगी। इसी तरीके से खरीफ की और जायद की। ठीक है, तो दो पॉइंट आप लोगों को इसमें याद रखना होगा। तो देखिए, रबी की फसल की बुआई सर्दी प्रारंभ होने पर की जाती है और गर्मी प्रारंभ होने पर मार्च अप्रैल में कटाई की जाती है। या इस तरीके से आप लोग याद रखिएगा कि रबी की फसल अक्टूबर नवंबर में बुआई होती है और मार्च अप्रैल में कटाई होती है।
और इसमें कौन कौन सी फ़सलें आती हैं? देखिए, गेहूँ आता है, जौ आता है, चावल चावल नहीं आता है, यहाँ थोड़ा सा गलत हो गया है, चावल आप इसको काट देना। चना, सरसों आदि फ़सलें किसकी हैं? रबी की, ठीक है। गेहूँ, जौ, चना, सरसों किसकी फ़सलें हैं? रबी की फ़सलें हैं। नेक्स्ट है खरीफ की फ़सल। खरीफ की फ़सल वर्षा ऋतु के प्रारंभ में बोई जाती है, यानी जुलाई, अगस्त इन मंथ में बोई जाती है और शीत ऋतु जैसे ही प्रारंभ होती है तब यह काट ली जाती है, ठीक है। इसमें मुख्य फ़सलें हैं ज्वार, चावल, बाजरा, मूंग, कपास, गन्ना, मूंगफली और तिल। तो ये चावल जो है वह खरीफ की फ़सल में आएगा। थर्ड नंबर पर है जायद की फ़सल। यह फ़सल मार्च अप्रैल, यह फ़सल मार्च अप्रैल से जून जुलाई तक, ठीक है, ली जाती है। मार्च अप्रैल में बोई जाती है, जून जुलाई में काट ली जाती है। इस समय देखिए जायद की फ़सल में आएँगे खरबूज, तरबूज, ककड़ी और आदि, ठीक है। तो इन चीज को आप याद रखिएगा। तो देखिए रबी की फ़सल हमने देखी अक्टूबर नवंबर में बुआई, मार्च अप्रैल में कटाई। खरीफ की फ़सल को हमने देखा यह कब बोई जाती है? जुलाई अगस्त में बोई जाती है और जैसे ही सर्दियाँ प्रारंभ होती हैं तो इसकी क्या कर लेते हैं? कटाई कर लेते हैं। जायद की फ़सल मार्च अप्रैल में बोई जाती है, जून जुलाई में काट ली जाती है, ठीक है। और रबी की फ़सल में देखिए गेहूँ, जौ, चना, सरसों। खरीफ की फ़सल में ज्वार, बाजरा, मूंग, कपास, गन्ना, मूंगफली, तिल और चावल। और जायद की फ़सलों में खरबूज है, तरबूज है, ककड़ी, ठीक है। तो आप लोगों को याद भी हो गया होगा। राजस्थान में कृषि के पिछड़ेपन के कारण, तो क्या कारण है कि कृषि जो है वह पिछड़ी है? सबसे फर्स्ट प्राकृतिक कारण है बार बार सूखा, रेतीली, ऊसर और बंजर भूमि और मृदा अपरदन, ठीक है। तो एक तो हमें पता ही है कि वर्षा की कमी जो है इसकी वजह से कृषि यहाँ की पिछड़ी हुई है, तो ये प्राकृतिक कारण में आ जाएगा जिसकी वजह से सूखा है। और दूसरा नंबर है रेत, ठीक है, रेतीला मैदान है यहाँ, ऊसर है, बंजर भूमि है जिस पर कृषि संभव नहीं है, और मृदा का कटाव, मृदा अपरदन। नेक्स्ट है आर्थिक कारण। आर्थिक कारण है कि किसानों की निर्धनता, किसान जो है वो निर्धन है, उपज का कम मूल्य और टेक्निक जो है वो पुरानी है, सिंचाई के साधनों की कमी है, उत्तम खाद बीज की कमी है। थर्ड नंबर पर है संगठनात्मक कारण।
भू स्वामित्व समस्या है और नीतिगत कमजोरियां हैं, ठीक है। तो कोई भी पॉलिसी नहीं है, कोई भी टेक्निक नहीं है सही, और प्राकृतिक कारण वर्षा की वजह से भी, और कुछ रेतीली मिट्टी है यहाँ की, ठीक है, बंजर भूमि है, मृदा का अधिक कटाव है। और इसके अलावा जो है वह किसान की निर्धनता और उसका निरक्षर होना, यानी कि पढ़ा लिखा भी ना होना, तो ये सभी कारण कृषि के पिछड़ेपन के कारण है। राजस्थान में कृषि की विशेषताएं, तो क्या-क्या विशेषताएं हैं कृषि की? नंबर वन है, देश में सर्वाधिक बाजरा, सरसों, ग्वार का उत्पादन राजस्थान में होता है। तो सबसे नंबर वन पर है राजस्थान बाजरा के उत्पादन में, सरसों के उत्पादन में और ग्वार के उत्पादन में, ठीक है। तो इनको पानी जो है वो कम चाहिए होता है, तो नंबर वन पर है, सबसे ज्यादा बोया जाता है। सेकंड, उत्तर प्रदेश के बाद राजस्थान में भारत में जौ और चना ये दूसरे स्थान पर है। हमने देखा बाजरा, सरसों और ग्वार में प्रथम स्थान है, जौ और चना में दूसरे स्थान पर है। थर्ड है, पश्चिमी राजस्थान में बाजरा सर्वाधिक बोया जाने वाला खाद्यान्न है। और क्यों है, इसका कारण हमने जब जलवायु पढ़ी थी, भौतिक स्वरूप पढ़ा था राजस्थान का, तो उससे हमें पता लग जाता है कि बाजरा जो है पश्चिमी राजस्थान में सर्वाधिक क्यों बोया जाता है। बाजरे के लिए पानी कम चाहिए होता है, हाई टेम्परेचर चाहिए होता है, इस वजह से बाजरे का सर्वाधिक कहाँ होता है उत्पादन, पश्चिमी राजस्थान में। फोर्थ है, दक्षिण राजस्थान में खाद्यान्न फसलों में मक्का की खेती जो है वह प्रमुख है, ठीक है। तो जो प्राचीन मेवाड़ का इलाका है वहां पर मक्का की खेती काफी होती है। राज्य में श्री गंगानगर जिला गेहूं उत्पादन में प्रथम स्थान है, ठीक है। तो गंगानगर जिला और हनुमानगढ़ भी साथ में ये फर्स्ट नंबर पर आता है गेहूं के उत्पादन में। पश्चिमी राजस्थान में इंदिरा गांधी नहर से करीब 17.5 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई सुविधा का विकास हुआ है। किसमें? पश्चिमी राजस्थान में। तो ये भी लाइन कई बार एग्जाम में पूछी गई है कि कितना सिंचाई का विकास हुआ है, कितनी सुविधा हुई है इंदिरा गांधी नहर से, तो 17.5 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में। सिर्फ 35% फसली क्षेत्र में सिंचाई सुविधा उपलब्ध है। तो सिंचाई की जो सुविधा है वह 35% फसली क्षेत्र में है, जिसमें अगर देखें तो कुल सिंचित क्षेत्र का छियासठ प्रतिशत क्षेत्र की सिंचाई कुएं और ट्यूबवेल से हो रही है, नहरों से 33% सिंचाई हो रही है और तालाबों से तो बहुत कम हो रही है, ठीक है। तो सर्वाधिक जो है वह कुएं और ट्यूबवेल पर ही निर्भर कर रही है।
तो हमने कृषि को जाना राजस्थान में, थोड़ा सा ही आप लोगों के इन चैप्टर्स में दिया हुआ है, छोटी क्लास है इस वजह से। राजस्थान में पशुपालन, अब हम देखेंगे पशुपालन। राज्य के मरुस्थलीय और पर्वतीय क्षेत्र में कम वर्षा होती है। कठिन भौगोलिक परिस्थितियों के कारण पशुपालन ही जीविकोपार्जन का सहज साधन है। तो एक तो मरुस्थलीय क्षेत्र जहाँ पर हम कृषि नहीं कर सकते, पर्वतीय क्षेत्र बारिश भी कम होती है, ठीक है, वहाँ पर भी कृषि जो है वो संभव नहीं, और कठिन भौगोलिक परिस्थितियों के कारण वहाँ के लोग क्या करते हैं, पशुओं को पालते हैं और जीविकोपार्जन करते हैं। इन क्षेत्रों में कृषि के अवसर तो सीमित हैं यानी कम हैं, औद्योगिक रोजगार के अवसर भी कम हैं। ऐसी स्थिति में ग्रामीण लोगों को पशुपालन से ही रोजगार के साथ साथ आवश्यकता की कई वस्तुएँ प्राप्त हो जाती हैं। तो ये सब कुछ तो आप भी जानते हो। पशुपालन की दृष्टि से राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है, दूसरा स्थान है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। राजस्थान में भारत का लगभग ग्यारह दशमलव सत्ताईस प्रतिशत पशुधन पाया जाता है। मरुस्थलीय और पर्वतीय क्षेत्र के अलावा भी संपूर्ण राजस्थान में अधिकतर किसान खेती के साथ साथ पशुपालन करते हैं। तो थोड़ा बहुत जो कृषि करते हैं वो लोग पशुओं को भी पाल लेते हैं, लेकिन भारत का लगभग ग्यारह दशमलव दो सात प्रतिशत पशुधन जो है वो राजस्थान में पाया जाता है। और याद रखना है ये कौन से स्थान पर है, दूसरे स्थान पर है। नेक्स्ट है राजस्थान के पालतू पशु। पशुपालन की दृष्टि से राजस्थान में गाय, बैल, भैंस, बकरियाँ, ऊंट, भेड़, घोड़े, गधे आदि पाले जाते हैं। राजस्थान के मरुस्थलीय प्रदेश में ऊंट, बकरियाँ और भेड़ पालन बहुतायत से किया जाता है। राजस्थान की बीसवीं पशु गणना जो कब हुई थी, 2019, इसके अनुसार ऊंट व गधों की संख्या में चिंताजनक कमी हुई है। भेड़ बकरियों की संख्या में कमी आई है। भेड़ बकरियों की संख्या में भी कमी आई है। गाय व भैंसों की संख्या में मामूली वृद्धि हुई है। राजस्थान में मुर्गी पालन, पोल्ट्री फार्मिंग का व्यवसाय भी तेजी से बढ़ रहा है। अब देखते हैं इन पशुपालन से क्या लाभ होगा। पशुपालन से ग्रामीण लोगों को एक तो मिलेगा रोजगार एवं पशुओं पर आधारित उद्योगों का विकास होता है। इस व्यवसाय से पौष्टिक आहार, घी, मक्खन, छाछ, दही आदि की प्राप्ति होती है। डेयरी, ऊन, परिवहन, चमड़ा, चारा आदि उद्योगों के विकास को प्रोत्साहन मिलता है। इसके अलावा बड़े पैमाने पर पशु उत्पादन का विदेशों को भी निर्यात किया जाता है। तो पशुओं को पालने से क्या-क्या लाभ होता है? एक तो हमें घी, मक्खन, छाछ, दही ये प्राप्त हो रहा है। दूसरा डेयरी, ऊन, परिवहन, चमड़ा, चारा, इन उद्योगों के विकास को प्रोत्साहन भी मिल रहा है, ठीक है। विदेशों को निर्यात भी किया जाता है पशुओं से प्राप्त होने वाला उत्पादन, ठीक है। पशुपालन में समस्याएँ क्या-क्या आती हैं?
पशुपालक निर्धनता के कारण पशुओं को पौष्टिक आहार व सही इलाज नहीं दे पाते हैं। पशुपालक के पास कमजोर व घटिया नस्ल के पशु हैं। चारागाहों के लिए पर्याप्त भूमि की भी कमी है। परंपरागत तरीकों से पशुपालन करते हैं। पशुपालन में व्यावसायिक दृष्टिकोण की कमी है। बार बार के सूखे व अकाल से पशुधन कम होता जा रहा है। तो बहुत ही सामान्य सी बातें हैं, इतना ज्यादा आप लोगों को परेशान होने की भी जरूरत नहीं है। इन पैराग्राफ में आप लोगों को कुछ भी नोट नहीं करना है, ठीक है। बस उतना याद रख लेना है आपको कि पशुपालन की दृष्टि से राजस्थान का देश में जो है दूसरा स्थान है और भारत के कुल पशुधन का राजस्थान में ग्यारह दशमलव सत्ताईस प्रतिशत पाया जाता है, ठीक है। इतना आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, कृषि के बाद पशुपालन और उसके बाद हम देखते हैं राजस्थान में खनन। राजस्थान में कई विभिन्न प्रकार के खनिज पाए जाते हैं, इसलिए राजस्थान को क्या कहते हैं? खनिजों का अजायब घर कहा जाता है। राजस्थान में लगभग 67 यानी सतासठ प्रकार के खनिजों का खनन होता है। तो ये लाइन जो है वो आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है। राजस्थान में सर्वाधिक उपलब्ध खनिज कौन सा है? रॉक फॉस्फेट है, ठीक है। ये याद रखना है कि राजस्थान में पाया जाने वाला सर्वाधिक खनिज कौन सा है? रॉक फॉस्फेट है। और राजस्थान में कितने प्रकार के खनिज पाए जाते हैं? सतासठ प्रकार के खनिज पाए जाते हैं। देखिए कई बुकों में अलग-अलग लिखा रहता है, लेकिन आपको वही मानना है जो आपकी बुक्स जो हैं यहाँ चल रही हैं स्कूल्स में, ठीक है। इस वक्त सीसा, जस्ता, जिप्सम, चांदी, संगमरमर आदि के उत्पादन में राजस्थान का एकाधिकार है, यानी राजस्थान में ही है ये, राजस्थान का एकाधिकार है इसमें, किसमें? सीसा, जस्ता, जिप्सम, चांदी और संगमरमर। तो आप लोगों के एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था जिप्सम के बारे में, ठीक है, सर्वाधिक पाया जाता है राजस्थान में। चूना पत्थर, टंगस्टन, अभ्रक, तांबा, इमारती पत्थर अन्य महत्वपूर्ण खनिज जो है यह भी पाए जाते हैं राजस्थान में। राजस्थान में खनिजों की उपलब्धता को देखते हुए खनिज आधारित नए उद्योगों की स्थापना के काफी अवसर हैं। यही कारण है कि राज्य सरकार प्रदेश में खनिज आधारित उद्योगों की स्थापना को प्रोत्साहित कर, प्रोत्साहित करने पर ध्यान दे रही है। राजस्थान में अवैध बजरी खनन से पर्यावरण प्रदूषण की समस्या भी बढ़ रही है। अवैध खनन से अरावली पर्वतमाला की कई पहाड़ियां पूरी तरह से गायब हो चुकी हैं। इसके गंभीर पर्यावरणीय दुष्परिणाम हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इतना कुछ आप लोगों को नोट नहीं, नोट नहीं करना है, बस नोट ये करना है कि सतासठ प्रकार के खनिज पाए जाते हैं। रॉक फॉस्फेट जो है वो सर्वाधिक खनिज है राजस्थान में पाया जाने वाला, और एकाधिकार किस पर है खनिजों में राजस्थान का? सीसा, जस्ता, जिप्सम, चांदी और संगमरमर में।
तो ये चैप्टर आपका होता है कंप्लीट। यहाँ पर ज्यादा फैक्ट नहीं थे, लेकिन जो भी थे आप लोगों को याद रखने हैं। आजीविका, आजीविका का अर्थ क्या है? रोजगार, जीवन निर्वाह हेतु किया जाने वाला कार्य। अतिवृष्टि का अर्थ है अति यानी अधिक, वृष्टि यानी वर्षा, अत्यधिक वर्षा। निर्यात, देश से माल देश से माल बाहर अन्य देशों को भेजना निर्यात, और दूसरे देश से आना आयात। चलिए अभ्यास प्रश्न करते हैं कि किस तरीके से आपको ये चैप्टर कितना समझ में आया। रबी की फसल की प्रमुख फसल कौन सी है? मक्का, बाजरा, कपास या गेहूँ? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल मक्का, बाजरा, कपास ये तो नहीं है, आंसर होगा गेहूँ। ठीक है। मरुस्थलीय राजस्थान में सर्वाधिक बोया जाने वाला खाद्यान्न कौन सा है? तो ये लाइन तो हमने बहुत अच्छे से पढ़ी थी कि मरुस्थलीय राजस्थान में जहाँ पर पानी की थोड़ी कमी होती है तो सर्वाधिक बोया जाता है बाजरा। खरीफ की फसल डैश ऋतु के प्रारंभ में बोई जाती है। तो कब बोई जाती है खरीफ की फसल? मैंने आप लोगों को एक दो लाइन ये चीज बताई थी। तो कब बोई जाती है? जुलाई अगस्त में खरीफ की फसल बोई जाती है। ठीक है। बीसवीं पशु गणना के अनुसार राजस्थान में डैश व डैश पशु की संख्या में चिंताजनक गिरावट हुई है। तो क्या आएगा यहाँ पर? तो बिल्कुल यहाँ पर क्या आएगा कि ऊंट व गधों की संख्या में गिरावट हुई है। इसके अलावा भेड़ बकरी इन पशुओं की संख्या में चिंताजनक गिरावट हुई है। ठीक है। तो चलिए आज मैं आप लोगों के लिए लास्ट में क्वेश्चन जो है वह बोलती हूँ, ध्यान से सुनिए। इसलिए बोल रही हूँ ताकि मुझे ये पता लग सके कि सभी बच्चे जो हैं वह चैप्टर पूरा पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते हैं। तो क्वेश्चन ध्यान से सुनिए। दक्षिणी राजस्थान में खाद्यान्न फसलों में मुख्यतः किसकी खेती की जाती है? ठीक है, तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you.